कोरोना की इस महामारी के चलते, इस महासंकट के चलते Sonu Sood फंसे हुए गरीब प्रवासियों के लिए जो कुछ भी कर रहे हैं उसकी तारीफ देश में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में हो रही है। लेकिन आश्चर्य इस बात से हो जाता है कि जहां एक तरफ Sonu की सभी तरफ तारीफ हो रही है, वहीं पर पॉलिटिकल पार्टीज ने Sonu के इस काम को एक पॉलिटिकल मुद्दा बना दिया है और Sonu को भी अपनी पॉलिटिकल खिचड़ी में फंसा दिया है। क्या है ये पूरा मामला और कैसे Sonu के काम पर पॉलिटिकल पार्टियां अपने हाथ सेक रही है, चलिए मैं बताती हूँ कब की और कैसे में। वेल, हम सब जानते हैं कि कोरोना के चलते मुंबई में फंसे हुए प्रवासियों को Sonu Sood कभी से अपने घरों पर पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। कई बसेस Sonu Sood भेज चुके हैं कर्नाटक, यूपी, बिहार, उत्तराखंड और हजारों में अब तक प्रवासी Sonu Sood की मदद से ही अपने घर तक पहुंच पाए हैं। हाल ही में उन्होंने कोची से 177 लड़कियों को एयरलिफ्ट करवाया था। इसके अलावा मुंबई से एयरलिफ्ट कराकर प्रवासियों को उत्तराखंड भी भेजा गया। कुछ इस तरह से Sonu Sood इन प्रवासियों की मदद कर रहे हैं। लेकिन पिछले कुछ दिनों में जो कुछ भी हुआ है उससे ये साफ-साफ नजर आता है कि Sonu Sood जो काम कर रहे हैं, जो मदद कर रहे हैं, उसको अब पॉलिटिकल मुद्दा बनाया जा रहा है। यही कारण है कि कल मुंबई के बांद्रा टर्मिनल पर जब Sonu Sood हजारों प्रवासियों को ट्रेन से यूपी भेज रहे थे, तब Sonu Sood को बांद्रा टर्मिनल के प्लेटफॉर्म पर जाने की इजाजत नहीं दी और Police ने उन्हें वहां पर जाने से रोक दिया। वेल, अब तक हम देखते आए हैं कि Sonu किस तरह से बसेस जाने से पहले नारियल फोड़ते हैं, किस तरह से ट्रेन को उन्होंने ग्रीन सिग्नल दिखाया और ऐसा ही वो कल बांद्रा के स्टेशन पर भी करने गए थे, लेकिन तब उन्हें प्लेटफॉर्म पर अलाउ ही नहीं किया गया और वो अपने प्रवासी भाइयों से स्टेशन के बाहर से ही मिलकर रवाना हो गए। चलिए जानते हैं कि ये पॉलिटिकल मुद्दा कहाँ से शुरू हुआ। एक्चुअली कुछ दिनों पहले एक नेता संजय राउत जो है, उन्होंने Sonu के इस काम पर सवाल उठाते हुए कहा कि Sonu Sood एक एक्टर है, पैसा लेकर ये कुछ भी करेंगे। साथ ही अपोजिशन पार्टी जो है उन्होंने Sonu Sood को अपना अभिनेता बनाया हुआ है। संजय राउत ने यह भी कहा कि इस लॉकडाउन के चलते जब किसी को कहीं भी जाना अलाउड नहीं है तो ऐसे में Sonu Sood कैसे परमिशन ला सकते हैं और बसेस भेज सकते हैं। संजय राउत ने Sonu Sood के लिए कहा कि इस लॉकडाउन में ये नया महात्मा सूद आ गया है। कुछ इस तरह से नफरत भरी टिप्पणी संजय राउत ने Sonu Sood के लिए की।
लेकिन इधर अगर बात करें महाराष्ट्र गवर्नमेंट की, तो उद्धव ठाकरे से Sonu Sood को बहुत सपोर्ट मिला। संजय राउत की इस टिप्पणी के बाद उद्धव ठाकरे ने Sonu Sood के साथ पर्सनल मीटिंग की मातोश्री उनके निवास पर, जहां पर आदित्य ठाकरे भी मौजूद थे। इनके पिक्चर्स भी काफ़ी वायरल हो रही है और उद्धव ठाकरे ने Sonu Sood के काम की सराहना के साथ-साथ उनको अपने काम के लिए बधाई भी दी और ये भी विश्वास दिलाया कि उद्धव ठाकरे का उन्हें सपोर्ट रहेगा। इस मीटिंग के बाद कहा जा रहा था कि Sonu पर ये जो पॉलिटिक्स हो रही है ये रुक जाएगी, लेकिन अगले ही दिन एक नया नज़ारा देखने को मिला बांद्रा टर्मिनल पर, जब Sonu Sood को प्लेटफॉर्म पर नहीं जाने दिया, जिससे पता चलता है कि अब Sonu Sood के इस काम पर भी पॉलिटिक्स तेज हो गई है। Sonu Sood ने लोगों की मदद की घर पहुंचाने के लिए, वो लोग घर भी पहुंच गए और घर जाने के बाद उन सभी लोगों ने Sonu Sood को बधाइयां दी, उन्हें thanks किया। उन लोगों ने Sonu Sood में जो भी देखा था उन्होंने वो नाम Sonu Sood को दिया। किसी ने मसीहा कहा, किसी ने बड़ा भाई कहा, किसी ने कहा कि आप रियल हीरो के साथ-साथ एक रियल लाइफ हीरो भी हैं। वहीं अगर बात करें हमारी पॉलिटिकल पार्टीज की, तो उन्होंने Sonu के इस अच्छे काम में भी पॉलिटिक्स ढूंढ ली। हमारे देश में एक दुख की बात तो ये है कि जो हमारे पॉलिटिकल मुद्दे होते हैं उन पर कोई बात नहीं करता है, लेकिन उससे भी बड़ी दुख की बात यह है कि मुद्दे बनाए जाते हैं, आम लोगों के साथ खेला जाता है, उनकी फीलिंग्स के साथ खेला जाता है। Sonu Sood की ये जो मुहिम थी सिर्फ गरीबों को उनके घर तक पहुंचाने की थी। उन्होंने हर जगह कहा है कि जब तक आखिरी प्रवासी अपने घर नहीं पहुंचेगा तब तक मैं घर में नहीं बैठूंगा, और इसी के चलते वो प्रवासियों की मदद कर रहे हैं। लेकिन अब इसमें भी पॉलिटिक्स घुसाई जा रही है, इसे भी अब एक पॉलिटिकल मुद्दा बनाया जा रहा है। Sonu जो मदद कर रहे हैं उसे सपोर्ट करने के बजाय, उनकी सराहना करने के बजाय उनके काम में उनकी मुश्किलें बढ़ाई जा रही है। समझ नहीं आता है कि लोग इतने कठोर दिल कैसे हो जाते हैं कि जब पूरी दुनिया एक संकट से जूझ रही है और लोग उससे लड़ने की, उभरने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे में कुछ लोगों को पॉलिटिक्स सूझती है और वो अपने हाथ गर्म करते हैं। वेल, अगर ऐसा ही चलता रहा तो आगे चलकर कोई भी गरीबों की मदद के लिए आगे नहीं आएगा, क्योंकि वो डर जाएगा कि कहीं इस काम पर भी पॉलिटिक्स ना हो जाए। वेल, आपको क्या लगता है, जिस तरह से Sonu ने काम किया है, क्या वाकई में वो एक पॉलिटिकल मुद्दा है या फिर Sonu के इस काम का एग्जाम्पल देना चाहिए और लोगों को इंस्पायर करना चाहिए कि किस तरह से एक इंसान इंसान के लिए खड़ा हो सकता है मुसीबत के समय में? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.